जय हिंद, ISRO IPRC. अब भाई यहाँ पर फाइनली जो है ISRO IPRC ने इसका फुल नोटिफिकेशन जो है इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर पब्लिश कर दिया है। लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, डायरेक्टली जाकर जो है आप इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी मैं कुछ खास खास इन्फॉर्मेशन जो है आपसे यहाँ पर क्लियर करूँगा, कुछ ज़्यादा डीप में नहीं जाऊँगा। अब यहाँ पर देख सकते हो भाई नंबर ऑफ पोस्टों को भी मैंने क्लियर कर दिया था जो इसकी प्रीवियस ईयर वीडियो थी जहाँ इसका शॉर्ट नोटिफिकेशन जारी हुआ था। यहाँ पर जो है आ, कुछ पोस्टों को हल्का सा एक दो पोस्ट इंक्रीज़ की हुई हैं जो इसके ऑफिशियल जो है यहाँ पर नोटिफिकेशन आया है। जैसे यहाँ पर टेक्निकल असिस्टेंट मैकेनिकल की यहाँ पर पंद्रह पोस्ट थी तो पंद्रह ही हैं। बाकी टेली टेक्निकल असिस्टेंट कम्युनिकेशन की यहाँ पर चार पोस्ट हैं। उसके बाद टेक्निकल असिस्टेंट इलेक्ट्रिकल की यहाँ पर एक पोस्ट है, ठीक है। सब में डिप्लोमा मांगा गया है जो आप रिलेवेंट फील्ड से हो उसमें, ठीक है। उसके बाद जो है भाई यहाँ पर टेक्निकल असिस्टेंट कंप्यूटर साइंस की एक पोस्ट है, टेक्निकल असिस्टेंट सिविल की तीन पोस्ट हैं, टेक्नीशियन बी फिटर की यहाँ पर उन्नीस पोस्ट थी, उन्नीस को इंक्रीज़ करके बीस कर दिया गया है। ओबीसी की यहाँ पर आठ पोस्ट थी, आठ को इंक्रीज़ करके यहाँ पर नौ कर दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर उसके बाद टेक्नीशियन बी में यहाँ पर थ्री पोस्ट है, वेल्डर में यहाँ पर थ्री पोस्ट है, रेफ्रिजरेटर में यहाँ पर थ्री पोस्ट है, इलेक्ट्रीशियन में यहाँ पर जो है लगभग शायद एक पोस्ट थी तो एक को इंक्रीज़ करके दो पोस्ट कर दिया गया है यहाँ पर। टेक्नीशियन बी प्लम्बर में यहाँ पर एक पोस्ट, ड्राफ्टमैन बी सिविल में यहाँ पर एक पोस्ट है, सब में आईटीआई मांगा गया है एनसीवीटी से, ठीक है। एससीवीटी वाले यहाँ अप्लाई नहीं कर सकते, पहले ही क्लियर कर देता हूँ मैं। अब यहाँ पर थोड़ा सा चीज़ों को मैं क्लियर करूँ तो भाई यहाँ पर ये बताया गया है कि लास्ट डेट आपको 24 अप्रैल 2023, 24 अप्रैल 2023 इसकी लास्ट डेट है फॉर्म को अप्लाई करने की। इस बार डिपार्टमेंट ने क्या किया है, ऑनलाइन ही एप्लीकेशन फॉर्म को अप्लाई करना है, कोई भी ऑफलाइन डिपार्टमेंट को फॉर्म नहीं भेजना है। इसके पिछले रिक्रूटमेंट में ऑफलाइन भी भेजना था ऑनलाइन के साथ, लेकिन इस बार कुछ भी यहाँ पर जो है नहीं दिया गया, डायरेक्टली आपको ऑनलाइन ही आपको यहाँ पर अप्लाई करना है इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर, है ना। अब यहाँ पर कुछ फायरमैन वगैरह के ये बताए हैं टर्म्स और कंडीशन, इतना हाइट होना चाहिए, वेट, तो ये सब आप देख सकते हो स्क्रीन पर। फिजिकल फिटनेस के बारे में ये एग्ज़ाम के बाद आपको यहाँ पर क्लियर हो जाएगा, ठीक है। अब उसके बाद अगर मैं जाऊँ तो भाई अगर आप कहीं अलग डिपार्टमेंट में काम करते हो तो आपको एनओसी चाहिए, national objection certificate, no sorry no objection certificate आपको यहाँ पर चाहिए होगा यदि आप किसी अदर डिपार्टमेंट में जो है वर्क कर रहे हो तो, ठीक है। अब यहाँ पर थोड़ा सा मैं और क्लियर करके चलूँ तो यहाँ पर आपको ऑनलाइन ही अप्लाई करना है, यहाँ पर क्लियरली बोल के रखा है भाई आपको यहाँ पर ऑनलाइन ही अप्लाई करना है, ये मैं आपको क्लियर बता देता हूँ, ठीक है। और आप जिस भी मेल आईडी जो भी रजिस्टर्ड नंबर डालोगे वो आपका वैलिड होना चाहिए, चालू स्थिति में होना चाहिए, ठीक है। या ऐसा नहीं कि बंद है मेल आईडी बंद है या फिर नंबर बंद है, ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। एज लिमिट आपकी मिनिमम अठारह साल रखी गई है, मैक्सिमम एज लिमिट जो है आपकी पैंतीस साल, थर्टी फाइव ईयर आपकी मैक्सिमम जो है एज लिमिट रखी गई है। ऑल अदर पोस्ट, सारे जो पोस्ट है, बाकी फायरमैन के लिए केवल जो यहाँ पर 25 साल आपकी एज लिमिट रखी गई है केवल फायरमैन के लिए, है ना। बाकी यहाँ पर age relaxation as per government of India के रूल्स के अकॉर्डिंग यहाँ पर आपको एज रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा।
पे स्केल बताया गया है भाई लेवल सिक्स सेवन का यहाँ पर आपका सैलरी टेक्निकल असिस्टेंट का रहेगा, बहुत अच्छा है भाई लेवल सेवन का सैलरी जो टेक्निकल असिस्टेंट वाले हैं। उसके बाद जो टेक्नीशियन भी ड्राफ्टमैन भी लेवल थ्री का रहेगा और फायरमैन ए और high heavy vehicle driver A यहाँ पर लेवल टू का आपका सैलरी रहेगा, ठीक है। देखो भाई एक चीज़ मैं अलग क्लियर कर देता हूँ, जो तमिलनाडु महेंद्रगिरी है ये जो भी नॉर्थ कैंडिडेट हैं या जो भी यहाँ पर नॉर्थ वाले सेंट्रल वाले कैंडिडेट हैं वो काफ़ी दूर है। देखो सबसे अगर मैं बात करूं तो जो केरल है, केरल के आसपास ही जो है यहाँ पर तमिलनाडु महेंद्रगिरी है, तो आप बिल्कुल नीचे जाओगे तो आपको बिल्कुल नीचे जो है यहाँ पर देखने मिलेगा, जो सबसे लास्ट पोर्शन है वो यहाँ पर आपको महेंद्रगिरी तमिलनाडु का ही देखने मिलेगा, ठीक है। तो ये बहुत नीचे है ये यूनिट, तो मैं आपको ये पहले ही चीज़ क्लियर कर देता हूँ, क्योंकि अगर मैं बात करूं तो इस जिसकी जितनी भी इसकी यूनिट है, लाइक जो जैसे सतीश धवन हुआ, ठीक है, उसके बाद सैक हुआ, ठीक है, उसके बाद जो है यहाँ पर एनआरएससी हुआ, तो जितनी भी इनकी यूनिट है में सबसे जो नीचे इसका है सबसे साउथ में और ये महेंद्रगिरी है, ठीक है। तो थोड़ा सा इसका जो एरिया है वो मैं आपको क्लियर कर रहा था, है ना। अब बाकी यहाँ पर जो जाऊँ तो उसके बाद जो देखो आप देख सकते हो भाई टेक्निकल असिस्टेंट, टेक्नीशियन बी और ड्राफ्टमैन भी, यहाँ पर रिटन एग्जामिनेशन होगा, then उसके बाद स्किल टेस्ट होगा, ठीक है, केवल इतना ही होगा। Heavy vehicle driver, light vehicle driver में यहाँ पर रिटन एग्जामिनेशन होगा, यहाँ पर भी स्किल टेस्ट होगा। उसके बाद फायर फायरमैन ए के लिए यहाँ पर रिटन एग्जामिनेशन होगा, फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा, मेडिकल एग्जामिनेशन होगा, ठीक है। ये जो इसका फाइनल स्कोर है ये केवल रिटन एग्जाम के आधार पर ही आपका यहाँ पर सिलेक्शन होगा, ठीक है। बाकी जो आपका यहाँ पर प्रैक्टिकल ट्रेड टेस्ट होगा वो qualifying go no go basis का होगा, ठीक है। बाकी यहाँ पर फाइनल जो मेरिट है वो आपके रिटन एग्जाम पर ही आधारित होगी, ठीक है। अब यहाँ पर भाई इन्होंने क्लियर कर दिया है कि the written test will be held by mean of online computer based test CBT, मतलब आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट यहाँ पर ऑनलाइन ही एग्जाम होगा, ठीक है। अब ये ऑनलाइन एग्जाम आपको सिटी यहाँ पर चॉइस करने के लिए दे दिया जाएगा, भाई आपकी कहाँ पर सिटी में ये एग्ज़ाम हो रहा है तो वो आपको यहाँ पर क्लियर करके बता दिया जाएगा। लेकिन इन्होंने क्लियरली बोल दिया है कि भाई देखो आप various cities mention in the annexure B, तो यहाँ पर जो इसका एग्ज़ाम है ये ऑनलाइन ही कंडक्ट होगा, पहले पिछली बार की तरह इसका ऑफलाइन नहीं होगा, ठीक है। उसके बाद जो है यहाँ पर जो स्किल टेस्ट है इसका गो नो गो बेसिस का होगा यहाँ पर। अब यहाँ पर सिलेबस और रिटन टेस्ट बता दिया गया है भाई। यहाँ पर सिलेबस देखो भाई, सिलेबस सेम यहाँ पर रहता है, वो आपका ही क्वालिफिकेशन जो रहता है उसके ही अंतर्गत यहाँ पर क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उससे बाहर यहाँ पर कुछ भी नहीं आया, आया जाता है, ठीक है। प्योरली बेस्ड ऑन यहाँ पर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, मतलब एडमिक सिलेबस आपका जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है उसके अंतर्गत ही आपके यहाँ पर टेक्निकल क्वेश्चन आते हैं और थोड़े बहुत यहाँ पर नॉन टेक्निकल दे देता है, लेकिन मैक्सिमम यहाँ पर टेक्निकल क्वेश्चन आते हैं, लेकिन अच्छे लेवल पर यहाँ पर टेक्निकल क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अस्सी क्वेश्चन आएंगे इसके, अस्सी क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। उसके बाद अस्सी क्वेश्चन के लिए आपको नब्बे मिनट, डेढ़ घंटे का आपको यहाँ पर समय दिया जाएगा।
ठीक है, समय दिया जाएगा। और यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर वन बाय थ्री की आपकी नेगेटिव यहाँ पर मार्किंग भी रखी जाएगी, ठीक है। वन बाय थ्री की यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग आपकी रखी जाएगी। तो आपको इसके लिए डेढ़ घंटे का समय दिया जाएगा, अस्सी क्वेश्चन आएंगे। मैं फिर से बोल दे रहा हूँ, सिलेबस जो है आपकी यहाँ पर फील्ड के अकॉर्डिंग ही, आपने जिस ट्रेड जिस ब्रांच से अप्लाई किया है उसी के अकॉर्डिंग जो है यहाँ पर आपका सिलेबस रहेगा, ठीक है, उससे अलग कुछ नहीं यहाँ पर आता है। उसके बाद जो है यहाँ पर आप देख सकते हो, नीचे थोड़ा सा मैं जाऊँ तो ये जो फायरमैन के लिए यहाँ पर सिलेबस बताया गया है, ठीक है। यहाँ पर फायरमैन के लिए सौ M C Q multiple choice question होंगे, एक सौ बीस मिनट का यहाँ पर आपको समय देंगे, दो घंटे का। यहाँ पर वन बाय फोर की माइनस मार्किंग रहेगी, ठीक है। उसके बाद जो है थोड़ा सा अगर मैं और नीचे जाऊँ क्लियर करूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हो भाई ये जी के वही के इनको आएगा भाई, ये इनके फील्ड से रिलेटेड चीज़ें यहाँ पर क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अब यहाँ पर सिलेबस स्किल टेस्ट के लिए तो भाई यहाँ पर क्वालिफाइंग नेचर का होता है वो स्किल टेस्ट, तो यहाँ पर वो तो आपको वन बाय फाइव के रेशियो में जो है कैंडिडेट को बुलाता है स्किल टेस्ट के लिए। एक पोस्ट पर लगभग पाँच कैंडिडेट को जो है डिपार्टमेंट स्किल टेस्ट के लिए बुलाता है, है ना। अब यहाँ पर थोड़ा सा और मैं यहाँ पर नीचे क्लियर करके जाऊँ तो ये तो जो है भाई यहाँ पर फिज़िकल एफिशिएंसी टेस्ट के बारे में बताया गया है जिन कैंडिडेट का होगा। ये टेक्निकल असिस्टेंट और टेक्नीशियन बी वालों के लिए नहीं है, है ना। अब यहाँ पर देखो क्लियर बोल दिया गया है, ऑनलाइन ही आपको ओनली जो है इसका फॉर्म फिल करना है, ऑफलाइन कोई भी आपको डिपार्टमेंट को फॉर्म नहीं भेजना है। इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर ही आपको फॉर्म अप्लाई करना है। सत्ताईस तारीख से आप यहाँ पर फॉर्म जो है अप्लाई इसका कर सकते हो, ठीक है। सत्ताईस मार्च दो हज़ार तेईस से इस फॉर्म को आप अप्लाई कर सकते हो, है ना। और थोड़ा सा मैं और क्लियर करूं तो आपको जो भी है एडमिट कार्ड की ये इन्फॉर्मेशन आपको टाइम पर ही मिल जाएगी। अब देखो भाई ऑनलाइन प्रक्रिया है तो एग्ज़ाम होने में भी ज़्यादा इसका कुछ बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगने वाला। ऑनलाइन में तो सब कुछ जो है जल्दी जल्दी निपटा देते हैं ये लोग, है ना। अब यहाँ पर जो है देखो भाई ये सारे सर्टिफिकेट अपलोड करने होंगे आपको जब आप यहाँ पर पीडीएफ फाइल में not exceed यहाँ पर टेन एम बी में, तो यहाँ पर ये सारे फाइल जो अपलोड आपको करने होंगे जब आप फॉर्म को अप्लाई करोगे, ठीक है। तो ये चीज़ें भी यहाँ पर मैं क्लियर कर देता हूँ। बाकी जो है भाई एप्लीकेशन फॉर्म जो है यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। थोड़ा सा और आगे चल के यहाँ पर जो एप्लीकेशन फ़ीस है, देखो यहाँ पर the online computer based CBT will be held across various cities mention the, अभी देखो मैं आपको थोड़ा सा और क्लियर करता हूँ। यहाँ पर जो आपकी एप्लीकेशन फ़ीस है वो जो है यहाँ पर जो टेक्निकल असिस्टेंट पोस्ट के लिए सात सौ पचास रुपये लगने वाली है और बाकी जो पोस्ट हैं यहाँ पर उनकी पाँच सौ रुपये फ़ीस लगने वाली है, ठीक है। ओनली थ्रू ऑनलाइन मोड में ही आपको फ़ीस पे करना होगा। इतने सारे ऑप्शन दिया है, internet banking, debit card, credit card, इन सब से आप फ़ीस पे कर सकते हो, है ना। और उसके बाद जो है यहाँ पर 24 घंटे में आपकी जो फ़ी पेमेंट को सक्सेसफुल यहाँ पर कर दिया जाएगा, है ना। और सीबीटी आपका एग्ज़ाम होगा, ये चीज़ें तो बार बार डिपार्टमेंट मेंशन कर रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर जो है आपको कोई भी कॉपी सेंड नहीं करना है, need to send submit any documents न certificate application form print out, कोई भी आपको यहाँ पर एप्लीकेशन प्रिंट आउट को सेंड नहीं करना है। ये डिपार्टमेंट ये चीज़ इसलिए बोल रहा है क्योंकि इसके पिछले बार यहाँ पर डिपार्टमेंट ने चीज़ों को जो है यहाँ पर जो है ऑफलाइन माध्यम से जो है भिजवाया था अपने डिपार्टमेंट को, तो अभी ऐसा कुछ भी यहाँ पर आपको नहीं करना है, ठीक है। अब यहाँ पर अगर थोड़ा सा चीज़ों को मैं क्लियर करते हुए चलूँ तो सेम भाई इसकी लास्ट डेट जो आप देख सकते हो 24 अप्रैल 2023 इसकी लास्ट डेट रखी गई है, है ना। शाम को चार बजे तक आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। 27 मार्च मतलब कल से इस फॉर्म को आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। बाकी थोड़ा सा कहाँ कहाँ इसके एग्ज़ाम होंगे, क्या सिटीज़ रहेंगी, तो उसको थोड़ा सा मैं डीप में और इन्फॉर्मेशन क्लियर करके आपको यहाँ पर जो है और इसकी वीडियोस आती रहेंगी, जो भी यहाँ पर भी डिपार्टमेंट के लिए जो है इसरो के एग्ज़ाम है उसकी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर देखते मिलती रहेगी, ठीक है। बाकी फ़िलहाल जो इसका फुल नोटिफिकेशन जारी हुआ था तो इसकी इन्फॉर्मेशन देना काफ़ी ज़रूरी था, तो वो मैं जो है कैंडिडेट को दे चुका हूँ। भाई चैनल के साथ ज़रूर बने रहिएगा, मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ। जय।